नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं अपने यूटूब चैनल टीच सुरेश दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं रियलमी P1 5G फोन में आप ड्रावर शेटिंग कैसे आन करें तो गाइज उसके लिए आपको सबसे पहले करना क्या होगा आपको सबसे पहले अपने फोन की शेटिंग को आन करना होगा गाइज आप अपने फोन की शेटिंग को आन करना उसके बाद कुछ इस प्रकार का इंटाफिश ओपें हो जाएगा आप यहां से थोड़ा सा स्कोल अप करेंगे आपको देखिए यहापर एक option मिल जाएगा Home Screen Lock Screen का option आप इस पर क्लिक कर देना उसके बाद आपको First Number पर मिल जाएगा Home Screen Mode आप इसे अन इस पर क्लिक करना उसके बाद आपको देखिए आपके दो प्रकार का ड्रावर मोड मिल जाएगा एक extender, दूसरा है driver mode आप extender mode पर click करके यहां से apply करदा और यहां से आपको युका option आजाएगा switch का, आप switch वाले option पर apply कर दीजिएगा, उसके बाद आपका जो है app driver कुछ इस प्रकार से हो जाएगा, आप देख सकतो हो यहां से हम school कर सकते हैं, और हम यहां से आप करना चाहें, तो हमारे जो driver mode आप नहीं होगा, तो चलिए हम आपको second number driver mode का use करना बताते हैं, तो उसके बाद आपको देख से driver mode पर use करेंगे, यहां से नीचे apply करके switch कर देंगे, तो जो हो आपका driver mode कुछ इस प्रकार से यहां पर आपको demo होगा, आप देख सकते हो, यहां से हम slide भी कर सकते हैं, और यहां से हम up करना चाहें, तो आप कर सकते हैं, guys driver mode में कुछ 2-3 sitting आवर हैं, आप यहां से जान सकते हो, आपको देख सकते हो, यहां पर app suggestion और keyboard का option, जब आप यहां से score करते हो, तो कुछ इस प्रकार से यहां पर application होते हैं, यहां पर automatic keyboard हो जाता है, तो उसके लिए आपको यहां पर आके, तीनों option को off कर देंगे, तो जब आप यहां से driver mode को यहां से on करेंगे, ना उपर application होगा, ना suggestion में कोई application जिसन रहेगा, और ना ही आपका automatic keyboard यहां पर आएगा, तो guys, आप अपने phone में कुछ इस प्रकार से app driver की setting on करना चाहते हो, तो आप कर सकते हो, I hope guys, आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो like और चैनल को subscribe जरूर करें, मिलते हैं फिर किसी दिन, next topic, next वीडियो, तब तक के लिए, bye, take care